My channel study talks friends आज हम बात करेंगे reasoning का टॉपिक है डायरेक्शन एंड distance के बारे में। तो फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो प्लीज़ पहले उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि मेरे आने वाली हर वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। इसमें हम डायरेक्शन के सारे टाइप्स के क्वेश्चन करेंगे और distance के भी बात करेंगे कि अगर कोई distance पूछा है कि अगर वो नॉर्थ से चला है और ईस्ट में पहुँच गया तो वो कितना distance ऑफ कवर किया है, उसमें फाइंड वैल्यू पुट करके उसके अकॉर्डिंग। तो सबसे पहले हम देखते हैं डायरेक्शंस कहाँ होती है हमारी। ऊपर की तरफ नॉर्थ डायरेक्शन होती है, उसके अपोजिट में साउथ होती है, ठीक है ना। इधर हमारी लेफ्ट में वेस्ट होती है और इधर इसके अपोजिट में ईस्ट होती है। East west, north south, east west, ठीक है ना। अब इसके बीच की मिड की जो डायरेक्शंस होती हैं इनके मिड की, तो हम ऐसे एरो बना लेंगे, ठीक है। इनकी मिड की डायरेक्शन क्या होंगी, ये नॉ ये वाली जो होगी नॉर्थ ईस्ट, ये वाली साउथ ईस्ट और ये वाली साउथ वेस्ट एंड ये वाली नॉर्थ वेस्ट, ठीक है ना। तो हम इसको अपोजिट भी लिख सकते हैं, ईस्ट नॉर्थ भी बोल सकते हैं, ईस्ट साउथ भी बोल बोल सकते हैं, साउथ वेस्ट साउथ भी एंड वेस्ट नॉर्थ भी, ठीक है ना, कुछ भी बोल सकते हैं। तो आते हैं नेक्स्ट पे। अब देखते हैं हम कि अगर कोई डिग्री वाला मीन्स रोटेशन वाला क्वेश्चन आ जाता है तो उसको हम कैसे करते हैं। तो सभी जो डायरेक्शन होती हैं वो 45 डिग्री की होती हैं, ठीक है ना। एक जो एंगल बनता है मीन्स ये जो ये जो नॉर्थ और ईस्ट का जो एंगल है ये 90 डिग्री का, इसका हाफ करेंगे तो 45 45 हो जाएगा, ठीक है। अब 45 five into four, four angles होंगे 180 के होंगे, एट एंगल्स 360 के, टू एंगल्स 90 के, थ्री एंगल्स 130 के, फाइव एंगल्स होंगे twenty five two two five के एंड सिक्स टू सेवेंटी के एंड सेवन थ्री वन फाइव के, ठीक है। तो आते हैं हम क्वेश्चंस पे, क्वेश्चंस कर लेते हैं। तो एक लड़का नॉर्थ ईस्ट की ओर तीन किलोमीटर चलता है, फिर चार किलोमीटर दक्षिण पूर्व की ओर चलता है, आरंभिक स्थान से वह कितनी दूरी पर है। तो ऐसे क्वेश्चंस में हमारी पाइथागोरस थ्योरम लगती है, मीन्स ट्रिपलेट्स वाला फॉर्मूला जिसमें हमें कर्ण निकालना होता है, ठीक है ना। अगर हमारी दो साइड्स दे रखी हैं, मीन्स हमारा जो हाइट एंड बेस दे रखा है, तो हमें कर्ण हम बहुत ईजीली निकाल सकते हैं। इसका एक फॉर्मूला है जो मैंने यहाँ पे लिख रखा है। सबसे पहले तो हमें देखेंगे कि कौन से डायरेक्शन में वो जा रहा है। साउथ ईस्ट में जा रहा है, मीन्स साउथ ईस्ट इधर होती है, ठीक है ना। तो इधर तीन मीटर गया वो kilometre and then four kilometre वो साउथ ईस्ट गया, मीन्स इसी डायरेक्शन से साउथ ईस्ट वो फोर किलोमीटर गया, ठीक है। अब हमें इसको ऐसे एरो इनको मिला के ये वाली जो कर्ण है मीन्स ये वाली डायरेक्शन हमें निकालनी है। तो इसको निकालने के लिए क्या करना होगा हमें, ये वाला फॉर्मूला है के, कर्ण को आप के भी लिख सकते हैं, एच भी लिख सकते हैं, कुछ भी। तो के का square is equal to P का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, मीन्स हाइट का स्क्वायर एंड बेस का स्क्वायर। तो K two is equal to three, three दे रखा है यहाँ पे पी, ठीक है, बेस है फोर, वैल्यू पुट करके हमें थ्री का स्क्वायर नाइन, इसका फोर का सिक्सटीन और के हमारा आ गया ट्वेंटी फाइव और ये जो स्क्वायर है इधर अंडर रूट में चेंज हो जाएगा के is equal to five ठीक है ना। तो हमारा जो आंसर आया five kilometre that is C option. अब मैं कुछ आपको तीन कांस्टेंट वैल्यू बता देती हूँ। अगर हमारे क्वेश्चन में पूछी जाती हैं कि तीन हमारा तीन और चार इन दोनों की जगह मीन्स ये तो है सेम तीन चार तो हमारा आंसर हमेशा फाइव आएगा। इन दोनों की जगह पे सिक्स एट है, सिक्स एट है यहाँ पे, अगर तो हमारा बिना सॉल्व करे आपको टेन लिख देना है, टेन आंसर टिक कर देना है। अगर यहाँ पे फाइव और ट्वेल्व है तो हमारा आंसर थर्टीन होगा हमेशा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट टाइप के एक व्यक्ति दक्षिण की ओर बारह मीटर चलता है, फिर बाएँ हो जाता है वहाँ से सोलह किलोमीटर से सोलह मीटर, उसके बाद फिर से बाएँ हो जाता है बारह किलोमीटर, बारह मीटर, किलोमीटर में, मीटर में, हाँ मीटर में सारा मीटर, ठीक है ना। अब आपके प्रारंभिक स्थान से दिशा में तथा कितनी दूरी है, किस दिशा में है वो और कितनी दूर है, ठीक है ना। हमें ये अंदाज़ा लगाना है कि वो इन वैल्यूज़ के अकॉर्डिंग कि वो कौन सी डायरेक्शन में है और कितना दूर है। तो हमें ऐसे हमें डायग्राम बनाना पड़ेगा, ऑब्वियस सी बात है। अगर हमें कुल दूरी पूछी कि हमें वो अगर साउथ से चलता है तो अब वो वहाँ कहाँ पहुँच गया, जहाँ भी वो पहुँचा, तो उसकी कुल दूरी तय करने की अगर हमें निकालनी होती तो हमें डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं होती, हमें जितनी भी वैल्यू उन सबको ऐड करके हमें डायरेक्ट टोटल डिस्टेंस हमें पता चल जाता। बट हमें अभी क्या पूछा है, वो कितनी दूरी पर है अपने स्थान से जहाँ से वो चला था, ठीक है। अब हम इसको यहाँ से चलाते हैं, इस पॉइंट से दक्षिण साउथ की तरफ मीन्स नीचे की तरफ चलेगा ट्वेल्व मीटर। उसके बाद यहाँ से हमें लेफ़्ट होना है, मीन्स हमें लेफ़्ट अगर होना है तो हमें कहाँ जाना होगा, हमें एंटी क्लॉकवाइज जाना होगा, ठीक है ना। Anti clockwise means left, ठीक है ना। अगर यहाँ राइट होता तो क्लॉकवाइज हम जाते हैं, तो यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज जाना है कितना, सिक्सटीन मीटर्स, ठीक है ना। इसके बाद में फिर हमें बाएँ जाना है, मीन्स दोबारा से लेफ़्ट होना है, means anti clockwise twelve metres, ठीक है ना। अब हम यहाँ पहुँच गए ईस्ट में, ठीक है ना। ईस्ट में पहुँचने के बाद हमें अपनी डायरेक्शन तो पता चल गई, हम ईस्ट में हैं, बट अभी कितनी दूर हैं हमें ये पता आ, करने के लिए क्या होगा, हमें आमने सामने अगर हमारा ये डायग्राम ये बना है, ठीक है, तो इनकी आमने सामने की जो वैल्यूज़ होती हैं पैरेलल हो, होती है एक दूसरे के। अगर ये सिक्सटीन है तो ये भी सिक्सटीन है, तो वो अपने यहाँ से चलने चला जो है वो, तो अभी यहाँ पे पहुँचने तक वो सिक्सटीन किलोमीटर दूर पहुँच चुका है, ठीक है ना, सिक्सटीन मीटर सॉरी। तो आंसर क्या हो जाएगा, सिक्सटीन मीटर ईस्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट टाइप क्वेश्चन पे। एक घड़ी में फोर थर्टी बजे हैं, यदि घड़ी की सुई ईस्ट में है तो मिनट की सुई किस दिशा ज्ञात की दिशा ज्ञात करिए।
सबसे पहले हमें क्या करना होगा, फोर थर्टी हमें ये नहीं देखना कि फोर थर्टी बजते हैं तो हमारी सुई किस डायरेक्शन में होती है, हमें ये नहीं देखना। हमें इन्होंने बताया होगा कि घंटे की सुई कहाँ पर है, ईस्ट में है, घंटे की सुई ईस्ट में है, ठीक है ना। तो उसके अपोजिट हमें अब अपनी जो डायरेक्शन है वो पुट करनी है। ईस्ट के अपोजिट वेस्ट होता है। अब ऐसे ही इधर लगा देंगे हम, नॉर्थ के अपोजिट साउथ, ठीक है। अब हमें किसकी, मिनट की सुई की दिशा ज्ञात करनी है। तो इनके बीच में जो है क्या है, साउथ ईस्ट जो डायरेक्शन है, ठीक है ना। इन्होंने डायरेक्शन ही पूछी है, साउथ ईस्ट इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आदमी का मुंह पश्चिम की ओर है और वह forty five degree Y clockwise and फिर 180 डिग्री क्लॉकवाइज, उसके बाद में 270 एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमता है, तो उसका मुंह किस दिशा में है। अब इसका फॉर्मूला है इजी सा, क्लॉक क्लॉक वालों को मीन्स एक सेम डायरेक्शन वालों को ऐड कर लो और उसको एंटी क्लॉक में से माइनस कर दो, ठीक है ना। अब जो बड़ी वैल्यू होगी वो हमें आगे रखनी है, मीन्स जो बड़ी वैल्यू होगी उसकी हमें बाद में उस डायरेक्शन की तरफ मुड़ना होगा। पहले तो हम क्या होगा, फोर्टी फाइव वन एटी इनको ऐड किया, टू टू फाइव आ गया, ठीक है। दोनों को हमने सेम डायरेक्शंस को ऐड कर लिया। अब हमें एंटी क्लॉकवाइज टू सेवेंटी को इसमें से माइनस कर देना है। टू सेवेंटी एंटी क्लॉकवाइज को टू टू फाइव में से माइनस करके फोर्टी फाइव आ गया। अब फोर्टी फाइव किसका हमें होना है, एंटी क्लॉकवाइज का क्लॉकवाइज का, क्योंकि यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज बड़ी डिजिट है तो इसका यहाँ माइनस का एंटी क्लॉकवाइज होगा, ठीक है ना। तो हमें आ, करना क्या है, पश्चिम में है वो, अभी वेस्ट में है, तो वेस्ट से हमें बैक जाना होगा, means left side anti clockwise तो लेफ्ट वाई लेफ्ट साइड टर्न होना है, तो हम साउथ वेस्ट में आ जाएंगे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number A south west. आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, लास्ट क्वेश्चन। मैं दक्षिण की ओर मुँह करके खड़ा हूँ, जब मैं 130 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज घूमता हूँ, अब मैं ठीक पीछे मुड़ जाता हूँ, तो अब राइट में 45 डिग्री मुड़ जाता हूँ, तो अब मैं किस दिशा में हूँ, ठीक है ना। बहुत इजी क्वेश्चन, पहले आप डायरेक्शन अपने माइंड में सेट कर लो, north south east west east, ठीक है ना। अब इसमें हमें कहाँ पे है वो, साउथ में, साउथ की तरफ फेस है उसका यहाँ पे मीन्स, ठीक है ना। साउथ से वो 135 कहाँ जाता है, वो एंटी क्लॉकवाइज मीन्स उल्टा लेफ्ट जा रहा है, तो वो अब यहाँ पे आ गया, ठीक है ना। कहाँ पे आ गया, नॉर्थ ईस्ट में आ गया। अब नॉर्थ ईस्ट से वो पीछे मुड़ता है, मीन्स नॉर्थ ईस्ट से फिर यहाँ पे आ गया, साउथ वेस्ट में आ गया। अब साउथ वेस्ट से राइट में जाना है कितना, 45, तो वो वेस्ट में आ गया। अब तो हमारी डायरेक्शन क्या निकली, वेस्ट, ठीक है। तो यही तो फ्रेंड्स यही है मेरी आज की वीडियो। अगर आपको पसंद आई है, समझ में आया तो प्लीज़ लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.